नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel trade with Ronik. चलिए दोस्तों, आज की शुरुआत करते हैं। आज है आठ अप्रैल रात के नौ बज के तीस मिनट और मार्केट ऑफ है। बट आज मार्केट के अंदर एक कंपनी फिर से डीलिस्ट हुई है जिसका नाम है Rohit Ferrotech limited. Rohit Ferrotech limited के बारे में बात करने से पहले अगर अभी तक आपने अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए। देखिए, जब कभी कोई कंपनी एनसीएलटी में जाती है तो हमेशा अवेयर रहना चाहिए उस कंपनी में, तो आपको इन्वेस्ट बिल्कुल नहीं करना चाहिए, क्योंकि जब तक वो अपना कर्जा कर्जा ख़त्म करने के लिए कोई अप्रूवल नहीं आएगी, एनसीएलटी का जब तक रिजल्ट घोषित नहीं हो जाता, जब तक आप उसमें investment करिए, investment बिल्कुल मत करिए। क्योंकि आज के दिन देखिए कि आज रोहित फेरोटेक लिमिटेड, आज इनका इन्होंने अपडेशन डाली, कल इनका रेजुलेशन प्लान अपडेट हुआ, अप्रूवल हुआ, उसके बाद से कंपनी शेयर डीलिस्टिंग के लिए चला जा चुका है। तो अब फर्दर फ्यूचर के लिए क्या अपडेशन देखने मिलने वाली है वो अभी तक आपको कोई क्लियर नहीं है, किसी को, मेरे को भी ना, ना आपको किसी को क्लियर नहीं है। कल तक शेयर ट्रेड कर रहा था, मगर आज सुबह देखा तो शेयर बंद हो चुका है, डीलिस्ट हो चुका है। तो ये सब चीज़ें आपको अपडेशन में डाल रखनी चाहिए अपने कि कौन सी कंपनी वर्किंग में है, कोई कौन सी कंपनी कितने कर्जे में, एनसीएलटी में तो नहीं है कंपनी, ठीक है ना। तो ये सब चीज़ें आपको अवेयर रखनी चाहिए, क्योंकि जब तक कोई कंपनी एनसीएलटी में होती है तो उसमें बिल्कुल भी इन्वेस्ट बिल्कुल ही मत करिए। बहुत से लोग क्या सोचते हैं कि एनसीएलटी का रिजल्ट जो भी निकल के आएगा तो शायद वो शेयर हमारे को मल्टी बैगर बनाएगा, बट वो नब्बे में से सौ में से पाँच परसेंट शेयर ही होता है। जो अच्छी कंपनी होती है वो किसी कारणवश एनसीएलटी में जाती है तो वो उसका जब रेजुलेशन प्लान अपडेट होता है तो उसमें शेयर होल्डरों का पूरा पूरा ध्यान रखा जाता है। बड़ी कंपनियों के साथ ऐसा ही होता है। बट रोहित फेरोटेक लिमिटेड, इसके अंदर क्या हुआ ऐसा, तो उसके बारे में पूरा वीडियो का पूरा एक्सप्लेन करूंगा, तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। तो देखिए, बेसिकली कंपनी किसमें थी, अलॉय फेरो अलॉय मैन्युफैक्चर के अंदर कंपनी काम करती थी। ग्लोबली अच्छा खासा काम था कंपनी में, बहुत अच्छा वर्किंग था। बट ऐसा क्या हुआ, कंपनी कर्जे में जा चुकी है और कंपनी कर्जे इतना हो गया कि एनसीएलटी की जरूरत पर एनसीएलटी के अंदर चली गई कंपनी। और एनसीएलटी के अंदर जाने के बाद तो आज इसका रेजुलेशन प्लान पूरा अपडेट हुआ जिसकी वेबसाइट पे, यानी कल अपडेशन आ गई थी, आज से पूरा अपडेशन डालना था क्योंकि आज शेयर डीलिस्ट होने के जा, जा चुका, शेयर ट्रेड नहीं हुआ है, ठीक है। तो अब देखिए, ये nse bse दोनों पर स्टडी कंपनी, इसका मार्केट कैप था 325 करोड़ रुपए का, stock आरओसी इसका था, था माइनस में 11.1% का, बुक वैल्यू इसके माइनस में एक सौ चौरासी थी, डिविडेंड कंपनी ने दी, फेस वैल्यू इसके दस रुपये की थी। अब देखिए इसके अंदर एक चीज़ आपको एक्सप्लेन करता हूँ, इसका क्वार्टर बाई क्वार्टर रिजल्ट देखेंगे, मार्च 2019 से देखेंगे और दिसंबर 2021 तक के, तो आप देखेंगे कंपनी के सेल थी वो डाउन हुई, आप देख सकते हैं एक जून के अंदर इनकी कितनी डाउन हो चुकी थी, फिर जून से फिर से इन्हें कि मार्च 2021 के अंदर इनकी सेल अच्छी खासी बड़ी देखने को मिली, उन्नीस के अकॉर्डिंग थोड़ी सी बढ़त देखने को मिली, बट फिर दिसंबर के अंदर इनकी सेल्स फिर से डाउन होना स्टार्ट हो गई। बट यहाँ पे एक चीज़ देखिए, जो ऑपरेशन प्रॉफिट था वो देखिए हमेशा घाटे में रहा है, कंपनी हमेशा घाटे में ऑपरेशन प्रॉफिट रहा है, यानी कि कंपनी के सेल तो अच्छी थी मगर उसके ज़्यादा उसके एक्सपेंस ज़्यादा थे, उनके खर्चे ज़्यादा थे। तो साथ ही साथ आप देखेंगे नेट प्रॉफिट में इनका हमेशा देख सकते हैं उन्नीस के दो दो साल के अंदर लगातार। आप इस चीज़ को नोट रखिए, कभी भी कोई भी कंपनी आप क्वार्टर रिजल्ट भी देखते हैं या स्कैनर के साइड पे आप खुद भी जाके चेकआउट करें तो उनका देखिए लगातार कंपनी घाटे में तो नहीं जा रही है, तो वो डेफिनेटली एनसीएलटी के अंदर जाएगी। वही शेयर ट्रेड करते हैं, पैनी शेयर ऐसा नहीं है हर कंपनी अपना कर्जा खत्म करती है, हर कंपनी अपने वर्किंग करती है, बट कंपनी की वर्किंग सही चल रही थी, कंपनी के अंदर देखिए सेल्स भी अच्छे आते बट कंपनी के खर्चे ज़्यादा थे, लायबिलिटी दिन पर दिन बढ़ती जा रही थी। तो आप देख सकते हैं ईपीएस भी इनका घटत बढ़त चलता रहा था और नेट प्रॉफिट हमेशा देखिए 2019 से कंटिन्यूसली देखिए माइनस में है, तो ऑपरेशन प्रॉफिट भी इनका माइनस में है, एक्सपेंस इनके बढ़ते जा रहे हैं, हर क्वार्टर इनके एक्सपेंस बढ़त देखने को मिली। तो ये नेगेटिव साइन होता है किसी भी कंपनी को एनसीएलटी में जाने के लिए। और इनका कर्जा भी देखेंगे तो कर्जा भी छोटे मोटे कर्जे नहीं, आप देख सकते हैं कितने हाईली कर्जे के अंदर थी कंपनी, यानी बोरिंग्स देखेंगे आप सितंबर क्वार्टर के अंदर भी इनकी बोरिंग्स एक हज़ार दो सौ अड़तालीस करोड़ रुपए की थी, तो, तो कर्जे तो बहुत ज़्यादा इनके ऊपर, इसी वजह से कंपनी एनसीएलटी में गई थी। तो इन्हों का देखिए आज रेजुलेशन प्लान है जो देखिए सत्ताईस अप्रैल को अपडेट हो गया था, तो आज इन्होंने अपनी वेबसाइट सब चीज़ों पर अपडेशन डाल दिया। तो इनका रेजुलेशन प्लान जो अप्रूव हुआ है तो वो अप्रूव के बाद ये देख सकते हैं कंपनी जो एनसीएलटी में गई थी सात जून 2021 को गई थी। जब से अपडेशन चलती आ रही हो तो आप फाइनल अपडेशन इस पर ऊपर आ चुकी है, कल के दिन इसमें आ चुकी है, फाइनल अप्रूवल ऑर्डर हो चुके हैं, अप्रूव रेजुलेशन प्लान के हो गए और रेजुलेशन प्लान की जो कॉपी है वो फॉरवर्ड कर दी गई है सब जगह पे, nse bse दोनों पर, एनसीएलटी की वेबसाइट पर और कंपनियों की वेबसाइट पे भी, ठीक है ना। तो ये अपडेशन देखने को मिली है। साथ ही साथ आप देख सकते हैं इसके अंदर एक कॉलम निकल के आया कि ये जो सेकंड कॉलम है इन्हों के अंदर देखा गया है कि जो जो शेयर होल्डर है उनके लिए कोई वैल्यू फिक्स नहीं करी है, किस वैल्यू पे इनके शेयर लिए जाएंगे। अभी कुछ ऐसा कॉर्पोरेशन की तरफ से कोई अपडेशन नहीं मिली है। ऑलरेडी कर्जे में थी कंपनी, तो बस अप्रूवल हुआ एनसीएलटी का रेजुलेशन प्लान का, बट रेजुलेशन प्लान के अंदर ये अपडेशन देखने को नहीं मिली है कि कोई शेयर होल्डर के लिए कोई प्राइस फिक्स किया गया है। आप देख सकते हैं ना कॉर्पोरेट डेबिटर के लिए, ना कॉर्पोरेट शेयर होल्डरों के लिए, ना नॉर्मल शेयर होल्डर, किसी के लिए भी ऐसा कोई डिस्क्लोजर नहीं दिया गया है। तो अब आगे जब तक कोई अपडेशन नहीं आती तो अब तो देखिए जो होना तो वो हो चुका है शेयर के अंदर, बट मैं आपको बताना चाहता हूँ कभी भी किसी भी शेयर में इन्वेस्ट करने से पहले उसके बारे में थोड़ा रिसर्च जरूर कर लीजिएगा। मार्केट में हर शेयर आपको मल्टी बैगर नहीं बनाएगा, हमेशा पैनी शेयर के अंदर रिसर्च करने से एक बार सोच जरूर लीजिएगा, ठीक है ना। देख सकते हैं आप RohitFerroTechLtd के अंदर जो हुआ है काफ़ी लोगों के पैसे फंस चुके होंगे आज की डेट पे, जो समझदार लोग होंगे वो निकल चुके होंगे, बट जिनको कुछ नहीं आता मार्केट में नए नए होंगे वो डेफिनेटली फंस चुके होंगे। तो मैं नहीं चाहता अगर आप मेरे चैनल के साथ जुड़े हैं तो ऐसी किसी भी कंपनी के साथ आप जुड़े और जो हर हमेशा आपको लॉस मिले, ऐसा मैं नहीं चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ आपकी कैपिटल ग्रो करे डे बाय डे और हमारे चैनल के साथ जुड़ा तो आपको ट्रस्ट रहे कि भाई हम इस चैनल के साथ जुड़ा तो ये हमेशा वही शेयरों का अपडेट अपडेशन देते हैं जो मार्केट के अंदर हमारे कैपिटल को ग्रो करने में हेल्पफुल रहते हैं। तो ये देखिए एक रोहित फेरोटेक के अंदर तो अब जो होना तो वो हो चुका है, बट कल के दिन भी देखिए इसके अंदर पाँच परसेंट सर्किट लग के बंद हुआ था। कल के दिन भी लोगों को मौका मिला था बट लोगों निकल नहीं पाए, पता नहीं किस महान व्यक्ति ने इसके अंदर बाइंग करके देख ली। ये देख सकते हैं आप। तो पाँच दिन के अंदर भी साढ़े पाँच परसेंट गिरा, कल के दिन भी पाँच परसेंट गिर के बंद हुआ, यानी लोअर सर्किट लगा के बंद हुआ कल के दिन ये। तो अच्छी खासी गिरावट देखने को मिली हमें कल के दिन भी, इसके अंदर अच्छा खासा सर्किट लग के बंद हुआ, क्योंकि रेजुलेशन प्लान जब कल अपडेट हुआ था तो उसके बाद इसमें लोअर सर्किट लग गया था, फिर लोगों को मौका नहीं मिला निकलने का। तो अभी भी आप देखिए कभी भी इन्वेस्ट करें तो पहले थोड़ा सा रिसर्च जरूर कर लीजिएगा, और जो कंपनी एनसीएलटी में चले उनमें बिल्कुल भी इन्वेस्ट मत करिए, क्योंकि एक बार मैं खुद ट्रैप हो चुका हूँ। मैंने उत्तम वैल्यू उत्तम वैल्यू गैलवास उत्तम वैल्यू स्टील के अंदर मैंने इन्वेस्ट किया था, काफ़ी अच्छी होल्डिंग थी मेरे पे, एक लाख से ऊपर शेयर था उस टाइम पे। तो जब वो एनसीएलटी में गया वो शेयर, तो जो उसमें जीरो हो गई थी मेरी वैल्यू। जब से मैंने सबक लिया है किसी भी एनसीएलटी कंपनी के अंदर मैं कभी investment नहीं करता हूँ, ना आप लोगों को रेफ़र करूँगा किसी भी investment करें आप किसी भी तरह की एनसीएलटी जिसके अंदर कोई कंपनी एनसीएलटी के अंदर जा चुकी है, जब तक उसका रेजुलेशन प्लान नहीं आ जाता है, क्योंकि बहुत सारी कंपनियां मार्केट के अंदर इन्वेस्ट करने के लिए, तो आप डेफिनेटली अवेयर रहिए और अपने आप को अपडेट अपडेट रखिए time to time. I hope ये वीडियो आपको यूज़फुल हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.